जी हां दोस्तों, इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच खेला जा रहा second test match Mumbai Wankhede stadium में, जहां पर दोस्तों फर्स्ट सेशन पूरी तरीके से बारिश में धुलने के बाद सेकंड सेशन में बल्लेबाजों का रंग देखने को मिला, तो वहीं गेंदबाजी से भारतीय टीम के बल्लेबाजों के होश उड़ते हुए भी देखने को मिले। मिला जुला सेशन रहा दोस्तों जो सेकंड सेशन रहा। और दिन का कैसा खेल रहेगा आगे पांचों दिन का, यानी कि हाल बताएंगे कि क्या कुछ घट सकता है मैदान पर, साथ ही साथ आगे के खेल क्या कितने समय पर शुरू होगा। यानी कि पहला दिन तो दोस्तों आप सभी ने देखा कि बारह बजे दिन में गेम शुरू हुआ, तो क्या रोज ही ऐसा मुकाबले शुरू होंगे इतने समय पर? सारी जानकारी, सारे सवालों के जवाब आपको हमारी इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। और बात करेंगे इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के SECOND TEST के सेकंड सेशन के हाईलाइट के स्कोर कार्ड के बारे में। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग अपडेट पा सकें। तो बात कर रहे हैं इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की चल रही सीरीज के बारे में, जहां पर हमने तीन टी ट्वेंटी देखे और उसके बाद दो टेस्ट की बारी थी। पहला टेस्ट मैच तो दोस्तों ड्रॉ हो गया Ajinkya Rahane की कप्तानी में। Kane Williamson के धाकड़ बल्लेबाजों ने अपना दम दिखाते हुए लास्ट तक बल्लेबाजी करी, जिसकी वजह से मैच हो गया था ड्रॉ। Rachin Ravindra और Ajaz Patel थे भारतीय मूल के खिलाड़ी फर्स्ट टेस्ट मैच के आखिरी दिनों के कुछ ओवरों में। लेकिन बात करें SECOND TEST मैच के दोस्तों, शुरुआत से ही पहले दो तीन दिन पहले ये खबर मिलती है किस तरीके से बारिश की वजह से मैच में खलल देखने को मिल सकती है काफी बुरी तरीके से, और वही कुछ हुआ दोस्तों, क्योंकि हम सभी ने देखा किस तरीके से बारिश मैदान पर लगातार एक और दो तारीख को ताबड़तोड़ तरीके से हुई। तीन तारीख को बारिश रुकी, लेकिन बारिश का दोस्तों कहते हैं ना कि तूफान छट जाता है, लेकिन उसके बाद जो उसकी तबाही देखने को मिलती है वो साफ नजर आई। मैदानों में जो एकदम आउटफील्ड थी वो ज्यादा हैवी वेट ही हो गई थी, जिसकी वजह से जो सुबह टॉस नौ बजे होना था वो टॉस दोस्तों पहले कहा गया कि साढ़े दस बजे एक और इंस्पेक्शन किया जाएगा एम्पायर्स के द्वारा, उसके बाद डिसीजन लिया जाएगा। तो यानी कि पहला सेशन तो बारिश की वजह से ही धुल रहा था। फिर उसके बाद टेन थर्टी जैसे ही क्लॉक में बजे दोस्तों, उसके बाद फिर से इंस्पेक्शन किया गया तो पता चला कि चलिए अब खेलने लायक पिच हो गई है और बारह बजे मैच होगा, साढ़े ग्यारह बजे होगा टॉस। तो दोस्तों ये सिर्फ दिक्कत पहले दिन की थी। अगर बारिश नहीं होती है तो रोजाना के समय यानी कि नौ तीस पर ही, नाइन थर्टी पर ही अपने समय पर मुकाबला आपको बचे हुए चार दिनों का देखने को मिलेगा। लेकिन अब फिर से आते हैं आज के दिन के खेल पर। तो आज दोस्तों बहुत बड़ा विकेट्स हमने बिना खाता खोले आउट होते हुए देखा, और जिस बल्लेबाज की फॉर्म नहीं थी आज उसको फॉर्म में आते देखा। यह दिलचस्प बात थी, यानी कि अभी तक देखा जाए तो इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की सीरीज में पूरी तरीके से बागडोर दोस्तों युवा बल्लेबाजों ने संभाल रखी है इस टेस्ट सीरीज में। अगर युवा बल्लेबाज नहीं होते तो कब का दोस्तों इस टेस्ट सीरीज से सफाया हो चुका होता टीम इंडिया का। ये बात हम सिर्फ हवा में नहीं बल्कि आंकड़ों के दम पर कह रहे हैं। आज भी हमें कुछ ऐसा ही देखने को मिला कि मैदान पर दो धुरंधर बल्लेबाज बिना खाता खोले वापस लौटे, तो दो ताबड़तोड़ युवा बल्लेबाजों ने दमदार पारी खेली। आपको बता दें दोस्तों यहां पर टॉस जीता Virat Kohli ने। जी हां दोस्तों, अ, मैदान पर बारिश की तो एक अलग प्रॉब्लम थी, लेकिन उससे पहले टीम इंडिया के संकट सामने ये आया कि तीन खिलाड़ी दोस्तों चोटिल है, जिसकी वजह से उन तीनों खिलाड़ियों का रिप्लेसमेंट देखना होगा। एक नाम था Ajinkya Rahane का, चले माना कि Ajinkya Rahane की जगह Virat Kohli की जगह पक्की थी। उसके बाद नाम सामने आया Ravindra Jadeja का। यह सबसे चौंका देने वाला, डरा देने वाला नाम था, क्योंकि जिस पिच पर यह मुकाबला हो रहा वहां पर दोस्तों लेफ्ट आर्म स्पिनर कहीं ना कहीं तेज गति से जो करा रहे हैं या धीमी गति से करा रहे हैं उनको पूरा फायदा मिलता नजर आ रहा है। जैसे न्यूजीलैंड की तरफ से Ajaz Patel ने कमाल किया पहले सेशन के बाद, जो दूसरा सेशन मतलब कहें जो पहला सेशन बारिश की वजह से धुल गया, दूसरे सेशन में Ajaz Patel ने तीन विकेट झटके। टीम इंडिया का स्कोर दोस्तों सेकंड सेशन यानी कि टी ब्रेक तक है 111 रन तीन विकेट के नुकसान पर, यानी कि जो दूसरा सेशन रहा दोस्तों सैंतीस ओवर का हुआ और इसमें 111 रन आए टीम इंडिया के और तीन विकेट भी गिर गई। सबसे हैरानी की बात दोस्तों ये थी कि टीम इंडिया की 80 रन की तो ओपनिंग थी और 80 रन पर ही तीन विकेट गिरी। आपको पूरा स्कोर कार्ड बताने से पहले आपको बता दें कि Virat Kohli आज कैप्टन थे और दूसरी तरफ न्यूजीलैंड को भी एक बड़ा झटका लगा था कि Kane Williamson अपनी एल्बो इंजरी की वजह से इस टेस्ट मैच से बाहर हो रहे हैं टेस्ट से, जिसकी वजह से इनको भी एक नया कप्तान चुनना पड़ा Tom Latham के रूप में। इससे पहले तीन बार ही कप्तानी कर चुके हैं, चौथी बार इनकी कप्तानी का हमने देखा जलवा और किस तरीके से Tom Latham के बल्ले से तो रन रन खूब आ ही रहे हैं। ऐसे में कप्तानी का भार भी इनको दे दिया गया है, तो कप्तान प्लस एज अ बैट्समैन इनकी बड़ी भूमिका है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही टॉस Virat Kohli ने जीता, एक नया इतिहास रच गया कि इस सीरीज के दौरान तीन टी ट्वेंटी, दो टेस्ट खेले गए और पांचों के पांचों टॉस भारतीय टीम ने जीते। और ऐसे में हमने तीन कप्तान अलग अलग देखे, जिसमें रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी पहले टेस्ट में Ajinkya Rahane और दूसरे टेस्ट में Virat Kohli, तीन अलग अलग कप्तान, लेकिन तीनों ने ही टॉस जीतकर यहां पर ऐतिहासिक मोमेंट कर खड़ा कर दिया। और टीम इंडिया टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन थी आज Mayank Agarwal, Shubman Gill, Cheteshwar Pujara, Virat Kohli, Shreyas Iyer, Wriddhiman Saha, Axar Patel, Ravichandran Ashwin, Jayant Yadav, Umesh Yadav, Siraj. तो आप सभी को पता लग गया तीन नाम कौन से थे। Ajinkya Rahane, Ravindra Jadeja, Ishant Sharma की जगह आए Virat Kohli, Jayant Yadav और Mohammed Siraj. दूसरी तरफ दोस्तों न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन थी Tom Latham, Will Young, Daryl Mitchell, Ross Taylor, Henry Nicholls, Tom Blundell, Rachin Ravindra, Kyle Jamieson, Tim Southee, William Somerville, Ajaz Patel, यानी कि Kane Williamson की जगह Daryl Mitchell को टीम में एंट्री दी गई। अब आते हैं दोस्तों स्कोर कार्ड पर। तो टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाजी चुनी टॉस जीतकर, क्योंकि फील्ड आप जानते ही हैं और टेस्ट का मैच आप जानती हैं, लास्ट में चेस करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाजी चुनते हुए फर्स्ट सेशन धुल जाने के बाद सेकंड सेशन और थर्ड सेशन का ये निर्णय लिया गया। जो दोस्तों पहला सेशन पूरी तरीके से बारिश की वजह से धुल गया, लेकिन आज अठहत्तर ओवर का खेल होगा जिसमें इकतीस सैंतीस ओवर हो चुके हैं दोस्तों सेकंड सेशन में और एक सौ ग्यारह रन तीन विकेट के नुकसान पर बना लिया है। Mayank Agarwal, Shubman Gill ने ओपनिंग पार्टनरशिप बहुत धाकड़ खेली। सत्ताईस दशमलव तीन ओवर तक टीम इंडिया का एक भी विकेट नहीं था, लेकिन उसी समय आता है Ajaz Patel लेते हैं Shubman Gill का विकेट। इकहत्तर गेंदों में चौवालीस रन बनाकर Shubman Gill होते हैं आउट। Ross Taylor पीछे स्लिप में खड़े आज शानदार कैच पकड़ते हैं, लेकिन Shubman Gill ने Kyle Jamieson के दोस्तों आज होश उड़ा दिए दो लगातार चौके जड़ते हुए। सात चौके एक छक्के Shubman Gill के बैट से निकले। कोलकाता नाइट राइडर ने इन्हें रिलीज कर दिया, शायद टी ट्वेंटी का गुस्सा यहां पर निकाल रहे हैं। और Shubman Gill ने अच्छी पारी खेली, बहुत अच्छी, इकसठ इकसठ के स्ट्राइक रेट से, तो ये एक बारी इनकी खूबसूरती रही। अब यहां पर Mayank Agarwal जो पहले दूसरे मैच में हमने देखा था टेस्ट मैच में पहली इनिंग, दूसरी इनिंग में पूरी तरीके से फ्लॉप रहे थे। आज उनके बल्ले से अर्धशतकीय पारी निकली, लेकिन दूसरे छोर से Cheteshwar Pujara जब बल्लेबाजी करने के लिए आए थे तो Ajaz Patel ने दोस्तों अपना दूसरा शिकार बनाया इस मैच का पुजारा के रूप में। बिना खाता खोले Cheteshwar Pujara जो आउट ऑफ फॉर्म है इस समय दोस्तों पूरी तरीके से यहाँ पर नेस्त नाबूद हुए और आउट होते हैं, जहाँ पर उनके बल्ले से लगते हुए गेंद सीधा विकेटों पर जाकर लगती है। नो ना कोई अपील ना कुछ, बस विकेटें गिरी और आउट और चल दिए पुजारा। उसके बाद आते हैं मैदान पर कप्तान कोहली। सभी की निगाहें इन पर होती है क्योंकि पिछली बार जब इस मैदान पर आए थे तो 200 प्लस की पारी खेली थी, यानी कि दोहरा शतक। अब यहाँ पर एक भी शतक लगाते तो फैंस की खुशी अलग थी। शतक की छोड़िए दोस्तों, एक रन भी नहीं बना पाए Virat Kohli. थोड़ा कह सकते हैं यहाँ पर बदकिस्मत रहे क्योंकि इनके बैट से कहीं ना कहीं वो गेंद लगकर इनके पैड पर लगी। चौथी गेंद का सामना कर रहे थे इस मैच की और वो गेंद सीधा पैड पर लगी मिडिल ऑफ the stump पर। जब रिव्यू लिया गया तो दोस्तों बॉल ट्रैकिंग में पाया गया और बहुत ही कंक्लूसिव वो एविडेंस थे जिसकी वजह से एम्पायर्स ने भी कह दिया कि मेरे पास ऐसा कोई एविडेंस है नहीं जिसकी वजह से Virat Kohli को आउट दे सकूं। तो जो ऑन फील्ड एम्पायर ने और Virat Kohli को आउट मानना पड़ा, ऐसे में दोस्तों वो एविडेंस कहीं ना कहीं कह सकते हैं Virat Kohli के लिए बदकिस्मत साबित हुआ। Virat Kohli बिना खाता खोले आउट होते हैं। Ajaz Patel को मिल जाता है इस मैच का तीसरा विकेट। Ajaz Patel की तारीफ करनी होगी कि सैंतीस ओवर कराए हैं न्यूजीलैंड ने, लेकिन पंद्रह ओवर तो उन्होंने ही कराए back to back. दस ओवर Tim Southee ने, छह ओवर सिमरविले ने, एक ओवर Rachin Ravindra और पांच ओवर में Kyle Jamieson ने चौबीस रन दिए। उनको तो बहुत मार पड़ी। Shreyas Iyer इक्कीस गेंदों में सात रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं और अर्धशतक कंप्लीट कर लिया है Mayank Agarwal ने एक सौ इक्कीस गेंदों में बावन रन बनाकर छह चौके और दो खूबसूरत छक्के के साथ बयालीस के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे हैं Mayank Agarwal. अब तीसरा सेशन शुरू होगा दोस्तों, वहां से देखते हैं टीम इंडिया किस स्कोर की तरफ देखेगी आज के दिन के खेल पर। प्लस ये भी देखना होगा कि Ravindra Jadeja दोस्तों बल्लेबाजी के लिए है नहीं, तो ऐसे में कौन यहां पर साथ देगा। Wriddhiman Saha तो है, अच्छी बात है। सेकंड इनिंग में फर्स्ट टेस्ट की अच्छी बल्लेबाजी की थी, प्लस अश्विन भी बल्लेबाजी कर लेते हैं, Axar Patel भी बल्लेबाजी कर लेते हैं, Jayant Yadav भी बल्लेबाजी कर लेते हैं और Umesh Yadav भी बल्लेबाजी कर लेते हैं। तो ये प्लस पॉइंट है टीम इंडिया के लिए। लेकिन सामने से अब दोस्तों Rachin Ravindra को लगा दिया जाएगा, समरविले को लगा दिया जाएगा, प्लस Kyle Jamieson और Tim Southee भी एक ना एक विकेट चटकाने की ओर देखेंगे। ये मुकाबला आप Star Sports network, Disney plus Hotstar और साथ ही साथ जियो टीवी ऐप पर भी आप जियो यूजर्स हैं तो देख सकते हैं। तो ये था दोस्तों फर्स्ट सेशन के बाद सेकंड सेशन का पूरा हाईलाइट। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आएगी और जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ Next9Sports की।